हेलो, नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और देखो आज मेरे गमले कैसे अव्यवस्थित हो रहे हैं, सारे एक ही साइड आ गए हैं सारे। कुछ ये इधर रखे हैं और कुछ जाल की साइड रखे हैं इधर। और ये इस कारण से हो रहा है क्योंकि जो नेबर्स हैं ये अपनी घर पे पुताई करवा रहे हैं, तो इस साइड पुताई हो रही है, तो सारे गमले सब एक तरफ रख दिए हैं उठा के, ताकि छींट से ख़राब ना हो। और ये अभी देखो कितने लिली के कितने बढ़िया फूल खिल रहे हैं, कितने प्यारे से। अब उधर से साइड में उन्होंने पुताई कर दी थी, कुछ थोड़ी सी रह रही थी, तो मैं नीचे पानी डाल के इसे झाड़ू से अभी साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैंने ये सूखने के लिए कल के लिए छोड़ दिया ना तो ये कल फिर पत्ती से खुरचना पड़ेगा। और अब ये पानी डाल के झाड़ू से ही साफ़ हो जा रहा है, तो मैं इसको झाड़ू से ही अच्छे से साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि ना फिर कल का वेट में मन देनू करेगी आके, उससे बेटर है कि मैं अभी कर दूँ, कम मेहनत लगेगी, उसके साथ भी मेरे को ही लगना पड़ेगा फिर करने के। और झाड़ू से सारा रगड़ने के बाद अब मैं इसे पाइप लेके अच्छे से धो रही हूँ। और मैं धो ही रही थी, इतने में उनके ऊपर से आवाज़ आई कि अभी मत करो आप, थोड़ी देर रुक जाओ, थोड़ा सा काम और रह रहा है। तो फिर मैं कहा चलो कर लो, तो फिर मैंने ये बीच में ही छोड़ दिया था, ऐसे ही अभी नहीं रखे हैं गमले वगैरह, और बीच में काम छोड़ के बस मैं थोड़ा सा इधर उधर देख रही थी पौधों को। और ये जो जिसमें खाद बना रखे ना कंपोस्ट, वो उगड़ रहा था, क्योंकि उस वो इधर रखा था तो उस पर मैंने ढक दिया ताकि बूंद बूंद उसमें ना जाए। और फिर मैं थोड़ा सा नीचे झाँक रही थी तो एक आंटी बोल रही थी, तो उनसे बात करने लगी, थोड़ा सा पूछ रही थी क्या कर रहे हो, तो बता रही थी कि वो पुताई हो रही है, तो मैं गमले वमले सेट करने के लिए आई थी ऊपर अपने। तो अभी देखती हूँ कि आगे क्या करती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा फ्री टाइम भी है, तो इसमें मैं ना सोच रही हूँ कि थोड़ी सी गुड़ाई कर दूँ। तो अभी मैंने जो पौधे सूखे हुए थे, मतलब मट्टी सूखी हुई है जिनकी, उनमें थोड़ी सी गुड़ाई कर रही हूँ। और इस मौसम में गुड़ाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पौधों में ना फंगस वगैरह लगने का डर होता है, क्योंकि नमी ज़्यादा देर टिकी रहती है। तो ये देखो स्पाइडर plant है, ये कितना अच्छा लग रहा है। इसकी पत्तियाँ साइड से वाइट होती है, बीच से ग्रीन, और छोटी छोटी वो निकल रही है इसमें लीव दो दो जैसे ये पत्ते से है ना, ऐसे नीचे से निकल के आ रही है न्यू ब्रांच। और मैं फिर ये मेरे पास टाइम था तो मैं चलो इनकी गुड़ाई कर देते हैं। ये है मोरपंखी, मोरपंखी भी की भी कर देती हूँ। जो पौधे बिल्कुल ये टीन शेड के नीचे है ना, जो फाइबर पड़ी हुई है इसके नीचे, उन पर कम बारिश लगती है तो वो थोड़े सूखे हुए हैं। और जो बिल्कुल डायरेक्ट बारिश के संपर्क में है, ये मुझे चेंज करते रहना पड़ता है, तभी इनमें ऐसा हो रहा है। तो इन्हें अब मैं बाहर रख दूँगी और जो ज़्यादा गिल्ले हैं उन्हें अंदर रख दूँगी। और इसमें ज़्यादा जगह नहीं है, ये जेड plant है, कटिंग से मैंने लगाया था, अच्छी चल रही है सारी कटिंग। और ये पौधा भी अभी एक दिन आ रहा था पौधे वाला, उनसे लिया था मैंने, ये भी अच्छा चल गया है। इस मौसम में सभी पौधे मोस्टली चल जाते हैं।
और इसकी बड़ी ब्रांच तो सूख गई थी गर्मी के कारण, अब इसमें न्यू ब्रांच निकली हैं तो ये दिखा रही हूँ आपको। इसमें भी मैंने एक छोटी सी ब्रांच ये लगा दी है और ये इतनी जल्दी ग्रो हो जाता है, इसको साइड में तोड़ के लगा दो, ये मेरे पास बहुत बड़ा पौधा है। और ये है, इसको बोलते हैं क्रोटन, और इसकी मट्टी काफ़ी गिल्ली थी। ये है एग्लोनीमा, इसका जो मेन बड़ी ब्रांच थी वो गर्मी में ख़राब हो गई है, अब नीचे से नई सूट निकली हैं इसमें, ये अच्छी हो रही हैं। ये है, इसको क्या बोलते हैं, अभी मुझे याद नहीं आ रहा इसको क्या बोलते हैं, ये पिंक कलर का है, सिंगोनियम। और ये है रबड़ plant, कितना अच्छा सा हो रहा है। और रबड़ plant की मैंने ना कटिंग भी लगाई थी, वो भी ग्रो हो गई है मेरी, किसी दिन और दिखाऊंगी आपको। और ये है हार सिंगार का पेड़, और ये मैं सभी की इनमें जो जो सूखे हैं कि गुड़ाई करने लायक है उन सब की गुड़ाई कर दूंगी। ये भी एक बेल है, फूल वाली बेल, मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा अभी। और ये चंपा का बड़े वाला plant है, इसकी भी मैं गुड़ाई कर देती हूँ। इसकी तो रूट बाहर आ रही है, मुझे लग रहा है इसका गमला बदलना पड़ेगा, काफ़ी बड़ा गमला चाहिए इसको, क्योंकि पौधा काफ़ी बड़ा हो गया ये। और ये जो घर में वो लगाते हैं ना बैम्बू ट्री, पानी में रखते हैं, वो ना पानी में सूखने लगी थी, तो मैंने ये इसमें गाड़ दी थी। और इनको गाड़े हुए कम से कम चार से पाँच महीने हो गए हैं। देखो ये सूखी नहीं है, हरी की हरी हैं इसमें। और अभी मैंने गमले लगाने शुरू करे थे, लेकिन अभी तुरंत ही बारिश आ गई है, तो अब मैंने बंद कर दिया है इस काम को। तो फ्रेंड्स बारिश आ गई है, अभी देख सकते हैं आप, मैं गमले ही लगा रही थी, इन्होंने पुताई करी है ना उसकी वजह से। अब बारिश आ गई है तो अब नहीं लगेंगे। अब मैं नीचे जा रही हूँ, बाद में लगाऊंगी, कल सुबह लगा दूंगी या देखती हूँ कब लगेंगे, कल लगेंगे या बाद में लगेंगे। देखो चलो इसको मैं, इस plant को मैं बाहर रख देती हूँ, अब वेट करो। ये plant मैंने बाहर रख दिया है, बारिश आएगी तो थोड़ी बूंद इसको भी लग जाएंगी, क्योंकि ये हमेशा अंदर ही रहता है अधिकतर। इस वाले plant को अंदर बहुत जल्दी तोड़ के जाता है, तो इसको मैं अंदर ही रखती हूँ अधिकतर। और आज मैंने ना आपको दिखाती हूँ बाकी plant भी बाहर रखे थे, जो यहाँ गैलरी में रखती हूँ मैं, वो प्लांट्स भी मैंने बाहर रखे थे। देखो आपको दिखाती हूँ, ये यहाँ रख दिए थे कि थोड़ी इनको भी बूंद वगैरह लग जाएगी। अब बूंद केवल इधर इधर आ रही हैं, इधर आई नहीं रही, कुछ ये इधर रखे हैं। बस सारा दिन इन्हीं में लगी रहती हूँ। अब मैं आ गई हूँ नीचे, देखते हैं पायल रानी क्या कर रही है।
अब पायल एज यूजुअल देख रही है फ़ोन अपना। पायल को बस फ़ोन देखने का काम है। ये कैमरा चला के देखते रहते हैं हम, ऊपर बंदर तो नहीं आ रहे हैं। और अब ये पौधे भी मैंने थोड़ा सड़क पर आगे को रख दिए हैं ताकि इनको बारिश लग जाएगी। और मैं और पायल ले रहे हैं चाय का आनंद बारिश को देखते हुए। बहुत ही अच्छी फीलिंग होती है ये और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है मट्टी की। जब बारिश पड़ती है ना तो मट्टी की बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो हम यहीं गेट खोल के गैलरी में ही बैठ गए थे और दोनों चाय पी रहे हैं और साथ साथ बातें भी कर रहे हैं। पायल कुछ पूछ रही थी तो मैं उसका जवाब दे रही थी। हमारे साइड वालों ने और एक और नेबर है, उन्होंने ना तीन मंजिल मकान बनाया है। तो पायल पूछ रही है, इतना बनाने की क्या ज़रूरत है? कम आदमी है तो थोड़ा बनाओ ना, इतना ज़्यादा क्यों बनाते हैं घर? <laughs> तो मैं उसे समझा रही थी कि भाई कितने, सबका अपना अपना नज़रिया है, वो क्या करना चाहते हैं। और अब चाय पीने के बाद मैं आ गई हूँ ऊपर, बारिश बंद हो गई है तो मैं सारे पौधों को सेट कर दूँगी। और ये मेरे लिए ना ज़बरदस्ती वाला काम हो गया, क्योंकि ये मेरा तो सब कुछ सेट था, ना ये पुताई करवाते, ना मेरे को ये हटाने पड़ते, ना लगाने पड़ते, और अब ना डबल मेहनत हो गई मेरे को। लेकिन कोई बात नहीं, पड़ोसी पड़ोसी हैं तो भाई काम भी फैलेगा ही। और जब से इनका मकान बनना शुरू हुआ है ना, मैंने ये गमले इधर, यहाँ से इधर कम से कम है चार पांच बार रख लिए। कभी लिस्सी होती है, कभी कुछ होता है, कभी ये काम हो रहा है, कभी वो, मतलब कितने ही दिन, कई महीने लगातार तो इसी दीवार के नीचे रखे रहे जब तक इनकी चिनाई चली। अभी रखे थे, आज फिर हटाए, लेकिन अब फाइनली पुताई हो गई तो अब नहीं हटाने पड़ेंगे मुझे। और बल्कि मैं जहाँ कौन, कहाँ कौन सा गमला रखा था वो भी भूल गई हूँ। अब मैं ऐसे ही रखती जा रही हूँ कि बाद में जैसे जैसे मुझे ध्यान आएगा कि कहाँ कौन सा रखा था वैसे ही रख दूँगी। अभी फ़िलहाल तो मैं ऐसे ही रख रही हूँ क्योंकि बारिश का मौसम है और छत गिल्ली रहती है अधिकतर, तो एक ही तरफ वज़न ठीक नहीं है सारा, तो इसलिए मैं ना रख दिए हैं ये, मतलब रख क्या दिए, रख ही रही हूँ। अभी आप देख रहे हैं। और अभी टाइम लगभग हो रहा है छः का टाइम हो रहा है, छः बजे का, क्योंकि मैं दूध लेके आई चाय पीने के बाद, उसके बाद फिर ऊपर आई थी दूध ला के, उसके बाद मैंने रखे। इसके बाद फिर जो भी नीचे काम होगा ये रखते रखते देखते हैं कितना टाइम लगता है। ये ग्रीन बैम्बू वाला plant है मेरा जो मैंने अभी रखा है, और इसमें मनी plant लगा हुआ है। ये सूख गया है पेड़, पता नहीं हरा होगा नहीं, लेकिन मैंने इसको उखाड़ के नहीं फेंका है, हो सकता है ग्रीन हो जाए। और ये भी स्पाइडर plant की ही वो है वैरायटी जो मैं लगा रही हूँ। ये मैंने बहुत छोटे छोटे से लगाए थे और ये काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं और बहुत सुंदर हो रहे हैं, फैल के इतने अच्छे गुच्छे से गुच्छे से हो रहे हैं। ऐसे plant ना जो हैंगिंग बास्केट होती हैं उसमें बहुत सुंदर लगते हैं। अब मैं सोच रही हूँ कि मैं चार पांच हैंगिंग बास्केट लेके आऊँगी, इन्हें उसमें लगाऊंगी। और ये सदाबहार का पेड़ भी मैंने टहनी तोड़ के लगाया था, उससे हो गया, बहुत सुंदर चल रहा है।
और ये आप देख रहे हैं, ये क्रिसमस ट्री दूसरे वाला है, ये भी काफ़ी बड़ा हो गया, ये मैंने छोटा सा लिया था। और जो मेरा बड़े वाला क्रिसमस ट्री था वो टूट गया, मैंने अभी पिछली वीडियो में आपको दिखाया था। और जब मैं इतनी केयर करती हूँ ना प्लांट्स की, और वो उनका कुछ हो जाता है, मुझे बड़ा दुख होता है, पर क्या कर सकते हैं। अभी मैं धीरे धीरे सारे ही plant लगा दूँगी। और मैं और पायल अकेले रहते हैं, अकेले से मतलब वैसे तो अकेले नहीं, पर फिर भी जैसा काम कम होता है तो उसके हिसाब से मैं इनकी केयर कर लेती हूँ, तो मेरे मतलब मन को अच्छा लगता है, मन भी लग जाता है और काम भी होता है करने के लिए कि भाई देखभाल करनी है इनकी, तो इनमें काफ़ी समय लग जाता है, उससे ना बोर भी नहीं होते। और किसी के यहाँ आजकल आपको भी पता है बैठने तो कोई जाता नहीं है कि भाई किसी के यहाँ, वो ज़माने तो अब है नहीं कि, कि ठाली हो या किसी के घर चलो बात करने, तो वैसे तो आजकल कोई पसंद नहीं करता। और भाई मैं कम ही जाती हूँ, मतलब किसी के यहाँ कुछ ओकेजन है तो जाना है तो जाना है, मतलब इनवाइटेड हैं तो ज़रूर जाना है, और अगर इनवाइटेड नहीं है तो ऐसे किसी के यहाँ जाके तो बैठा नहीं जाता बिना किसी काम के। तो इससे बेहतर है कि बोर होने से बेहतर है या सारा दिन किसी और चीज़ में लगने से बेहतर है कि आप अपना ऐसा शौक़ पाल लें एक, जिससे मतलब इन्वायरमेंट भी हेल्दी रहता है और ख़ुद भी हेल्दी रहते हो। अब देखो मैं काम कर रही हूँ तो कैलोरीज बर्न हो रही है मेरी, तो अगर घूमने भी नहीं जा रहे हैं और आप एक घंटा ये गार्डनिंग करते हैं तो भी आपकी काफ़ी कैलोरी बर्न हो जाती हैं। तो इस तरह आप थोड़ा थोड़ा रोज़ भी करेंगे, अगर आप ज़्यादा नहीं पंद्रह से बीस मिनट भी अपने पौधों को या अपने गार्डन को देंगे तो भी वो बहुत सुंदर हो जाएगा। थोड़ा मतलब थोड़ा सा एफर्ट आपका आपका घर भी सुंदर हो जाएगा और आपके घर की हवा भी। जब मैं सुबह यहाँ बैठ के एक्सरसाइज करती हूँ ना, आप विश्वास कीजिए इतनी अच्छी हल्की हल्की सी खुशबू इनमें पौधों में से आती रहती है। फूल भी खिलते हैं, चंपा पे खिल रहे हैं इस समय, लिली पे खिल रहे हैं, सदाबहार पे खिल रहे हैं, और वो बेला चमेला कौन सा पेड़ होता है एक, उस पे खिलते हैं वाइट कलर के फूल, और कनेर पे खिलते हैं। चार पांच फूल के पौधे हैं मेरे पास। ज़्यादा मुझे फूल के पौधे पसंद नहीं है क्योंकि ना वो सीजनेबल होते हैं और सीजनेबल फिर ना वो इतने दिन झाड़ सा खड़े रहते हैं, तो इससे बेटर है कि मैं हरे वाले पौधे ज़्यादा रखती हूँ जो ग्रीनरी दिखाई दे। और देख रहे हैं आप कितनी ग्रीनरी है छत पे। ये जो मैंने अभी खिसकाया था ना वो गुड़हल का पेड़ है बड़े वाला, और ये इसको बोलते तो क्या है मुझे याद नहीं आ रहा अभी। और ये सारे plant मैंने यहीं पर रख दिए हैं, सब अच्छे से सेट कर दिए हैं। अब पता नहीं कुछ प्लांट्स की ना पत्तियां ऐसा कोई कीड़ा है या पता नहीं कैसा बंदर वगैरह खा के जा रहे हैं। दो तीन plant हैं जिनकी पत्तियां ना गायब सी हो रही हैं, तो अभी सोच रही थी कि इन पे दवाई लगाऊं, कीड़ा है या क्या है, देखती हूँ क्या करूँगी, दवाई लगाऊंगी या कैसे करूँगी। और ये जो कंपोस्ट का डब्बा है, मतलब गमला है बड़े वाला, इसे भी मैं साइड में खिसका देती हूँ, तो ये फिर मेरा काम ऑलमोस्ट complete हो जाएगा। और अभी इधर ये जो एसी के नीचे एक पर्पल वाला रखा है, पेड़, इस पे उन्होंने ऊपर से पुताई करी ना तो इस पे छींट आ गई, उन्होंने पानी डाला होगा तो उसको मैं थोड़ा सा पहले धो दूँगी, नहीं तो वो कलर से ना उसकी पत्तियों पे असर आ जाएगा, ख़राब हो जाएँगे, और अगर सूख जाएगा कलर तो वो धुलेगा भी नहीं। तो अभी मैं बस इसी इसी को धो रही हूँ, कोई ज़्यादा पानी नहीं चलाऊँगी क्योंकि अभी बारिश हुई थी, पौधों को पानी की ज़रूरत तो है नहीं। तो अभी बस मैं थोड़ा सा इसी के ऊपर भी हल्का सा गंदा हो रहा था तो मैं वहाँ भी धो देती हूँ। और बस काम होने ही वाला है और शाम भी हो गई है, अभी मुझे पूजा भी करनी है, तो अभी मैं बस इसको करके फिर नीचे ही जाती हूँ और बस ये काम मेरा ख़त्म ही होने वाला है। और आपको कैसी लगती है मेरी वीडियो बताना ज़रूर। अब पता नहीं क्यों सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, क्या आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आ रही है? अगर पसंद आती है तो प्लीज़ channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, फ्री है, कोई सब्सक्राइब करने में पैसे तो लगते नहीं है। अगर आपको पसंद आता है तो कर सकते हैं, नहीं आता तो कोई बात नहीं, ऐसे वीडियो देख के आप जा भी सकते हैं, ज़बरदस्ती तो है नहीं भाई, आपको पसंद आएगा तभी आप सब्सक्राइब करेंगे, अगर पसंद ही नहीं आ रहा तो सब्सक्राइब करने का क्या फ़ायदा है। देखो जी दोबारा से मैंने कुछ इस तरह सेटिंग कर दी है, पहले जैसी तो नहीं हुई है लेकिन फ़िलहाल मैंने रख दिए हैं क्योंकि बारिश का मौसम है, छत पे एक तरफ वेट ज़्यादा हो रहा था तो वो ठीक नहीं है, तो इसलिए मैंने अभी ये यहाँ पे इस तरह रख दिए हैं। जो मुझे बाद में गलत लगता रहेगा मैं उसको सही कर दूँगी। अभी ये यहाँ है, ये थोड़ा सा धोया है क्योंकि इसके ऊपर ना उन्होंने कलर लगा दिया था। और ये बाकी सब भी रखे हैं और ये इधर जाल के चारों तरफ भी रखे हैं पौधे, क्योंकि थोड़े ज़्यादा हैं पौधे, मैं सोच रही हूँ थोड़े से ऊपर छत पर शिफ्ट करूँगी पौधे। और ये ये इधर तो ऐसे ही रखे हैं। ये बड़ा है क्रिसमस ट्री है दूसरा, ये बड़ा चंपा का है, फूल खिल रहे हैं देखो कितने प्यारे से। और ये भी इस पर भी फूल खिल रहे हैं, सदाबहार पे भी। एक ये डफन बेगिया, अब फ्लावर देखो कितने प्यारे हैं। तो जी संध्या कर रही हूँ, पूजा में बैठी हूँ, फिर मिलूँगी नई वीडियो के साथ। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं आपको कैसी लगी। और अगर मेरे channel पे पहली बार आए हैं तो channel को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते और बाय बाय।